आज हम करेंगे lines and angle chapters के question answers introduction मैंने पहले से करवा दी थी ठीक है अब इसके question answers करते हैं तो first question देखो in the given figure AD and CF are two straight lines ठीक है AD और CF यह AD है और यह CF है दोनों straight lines है find angle EBF तो EB and F यह वाला angle हमें find करना है इधर वाला अब देखो AD and CF है na straight lines तो angle जो 120 उपर बन रहा है that means ABC angle किसके equal होगा DBF के ठीक है DBF में हैं दो angles आ रहे हैं कौन-कौन से DBE and EBF तो यहां पर हम लिखते हैं ABC plus तो DBF है ना दूसरा तो DBF में मैंने आपको पताया दो angle आ रहे हैं DBE और EBF is equal दोनों के दोनों equal हैं प्लस नहीं है यहां पर प्लस का नहीं है यह दोनों equal है vertically opposite angles के कारण ठीक है इस property के कारण यह दोनों angles equal हैं अब angle जो ABC है वो हमारे पास उसकी value given थी 120 degree और जो DBE है DBE वो 45 degree दिया है EBF तो उसने fine करने को वोल है ठीक है तो DBE की value में put करवा देता हूं तो EBF किसके equal आ जाएगा 120 में से minus करदो तो कितना आ जाएगा 45 75 degree जो की हमारा option है option C ठीक है तो बहुत easy questions है अगर आपने properties समझी है अभी भी नहीं समझी तो जाके समझ सकते हो second question देखो AB and CD are parallel दोनों parallel दी हुए then find the value of Y, Y की value find करनी है अब देखो यह दोनों angles अगर हमें AB और CD parallel दी है तो यह इसकी transversal है that means यहाँ पे हम properties use कर सकते हैं तो यहाँ से इदर को के then इदर आए है इदर आगे क्या बन रहा है यह हमारा Z, Z के अंदर angles बन रहे है उपर बन रहे है उपर बन रहे है that means alternate exterior angles नहीं तो 4Y minus 35 is equal to 2Y plus 43 यहाँ पे हम लिखेंगे 4Y minus 35 degree is equal to 2Y plus 43 degree अब 35 को इदर ले आओ तो Y वाले को इदर ले आओ तो Y वाला जो 2 plus का था इदर आके minus का हो जाएगा और 35 जो था वो उदर जाके plus का हो जाएगा तो यह आजाएगा 8 and 78 यहाँ पे बच जाएगा 2Y तो Y इसके equal आजाएगा 78 over 2 तो यह आजाएगा हमारा 3 and 9 39 degree Y की value है तो Y की value हमने 39 निकाल लिए जो की option C है ठीक है चलिए next question पे चलते हैं अब question देखो third कहता which line is parallel to J I J I यहाँ पे है और उसके parallel है CD तो option A हमारा right है ठीक है next fourth question देखो AB is parallel to CD AB and CD parallel है ठीक है और यह फिर उनकी क्या हो जाएगी transversal transversal जरूरी नहीं है कि पूरी उपर तक ही निकल के जाए यह भी एक transversal का काम कर रही है दो parallel lines के बीच में ओके now and E CD is a right angle यह वाला 90 degree दिया हुआ हमें ठीक है find angle Y तो Y हमें fine करना है उसके लिए हम क्या करेंगे D, C, A को fine कर लेंगे जिससे क्या हो जाएगा यह पूरा को पूरा 360 degree बन जाएगा एक angle यह भी हमारे पास है 90 वाला भी है तो Y हम fine कर सकते हैं easily तो D, C, A angle हम कैसे fine कर सकते हैं देखो B, A, C and D, C, A क्या हैं co-interior angle नहीं है यूँ नी बन रहा है यह वाला दो lines parallel है एक transversal जा रही है और अंदर की तरफ दो angles बन रहे हैं तो वो क्या होते हैं co-interior, co-interior adds up to 180 दोनों का sum क्या होता है 180 degree होता है तो हम यहाँ पे लिखेंगे 22 degree plus angle D, C, A is equal to 180 degree इसको उदर जाके minus कर दो तो angle हमारे पास D, C, A आ जाएगा 158 degree आ गया है अब यह वाल angle 150 plus 90 plus Y is equal to is equal to 360 degree क्यों क्योंकि complete angle बन रहा है एक point के उपर पूरा का पूरा complete angle बनता है इन दोनों को add का रहो उदर जाके minus करवा दो 360 degree minus 90 हो जाएगा 270 और उसमें से हमें minus करना है 158 degree तो वो आ जाएगा 2, 1, 1 112 degree तो Y की value है 112 degree जो की option हमारा B है ठीक है चलिए 5th question पे चलते हैं अब question देखो अब in the given figure ABC is a straight line ABC एक straight line है तो उसके ओपर कितना angle बनेगा complete angle बने तो 360 अगर straight angle बने तो 180 अगर straight angle बने तो 180 अगर बने तो और कहता कि A को fine करो अगर मैं B को fine करता हूँ क्या मेरे पास A की value आजाएगी yes क्योंकि सारे के सारे equal है तो अगर सबको ही मैं A माल लूँ तो क्या उससे कोई फरक पड़ेगा नहीं मैं B को भी A लिख लेता हूँ C को भी A और D को भी A तो A कितने होगे मेरे पास total 4 और A क्या है मेरे पास 90 degree के angle 4A प्लस 90 degree किसकी equal आएगा 180 degree क्योंकि ये एक straight angle है तो ये मैंने यहाँ पर पहले से लिखा हुआ है 4A प्लस 90 degree is equal to 180 degree ये सब bracket में तब लिखने आपने जब आप theoretical काम मतलब जो exam होते है आपके school वाले उसमें लिखने है इसमें मैं इसलिए नहीं लिख रहा अब देखो 90 उदर जाके minus होगा 90 बच जाएगा 4 से जब मैं 90 को divide करूँगा तो मेरा answer आएगा 22.5 degree तो 22.5 degree मेरा option A है ठीक है तो चलिए 6th question पर चलते हैं तो हमारा next 6th question है if two supplementary angles are in the ratio 3 ratio 7 then find the difference between them जब भी ratio में कोई चीज आ जाए ना उनको अलग करने का एक ही तरीका है उनके साथ कोई भी variable चिपका दो अब मैं इन दोनों के साथ एक variable लगा दूगा वो होगा x ठीक है अब देखो यहां पर मैंने दोनों के साथ variable लगा दिया x उसने क्या बोला है दोनों के दोनों क्या है supplementary angles है supplementary angles का sum क्या होता है 180 ठीक है अब देखो 3x प्लस 7x 10x तो x की value कितनी आगी 18 क्योंकि 10 उज़र जा तो 7x 18 and 3x 18 उसने बोला था दोनों का difference find करो तो दोनों का difference बड़े में से चोटा minus करेंगे ओके अब बात यहां पर आती है कि हमें इसको जल्दी से कैसे करना है ठीक है यह चोटी-चोटी सी चीज़ें अगर आप जल्दी-जल्दी करोगे तब ही आपके answer फटा-फट से जब मेरा 18 common आ गया यहां से अंदर क्या बचा अंदर बचा 7 minus 3 तो 7 minus 3 क्या होता है 4 तो 4 into 18 नहीं आ गया तो 4 into 18 करा मुझे एक बार multiply करना पड़ा और minus तो वैसे दिमाग में कर सकता हूं मैं 7 minus 3 तो तो यह चोटी-चोटी सी चीज़ें अगर आप सीखते रहोगे और इनको अपनी calculations में डालोगे तो calculations automatically fast हो जाएंगी कोई यहां पर trick वगएरा इतनी जादा काम नहीं आती है basic tricks काम आएंगी जो हर एक question पर लगे जैसे यह basic है यह हर एक question पर लगेगी ऐसा question अगर आपको दिखता है ठीक है तो यह वैसे वो भी है आपकी trick property है यह वाली distribution property है यह ठीक नहीं पड़ेगा अगर आप use नहीं करोगे तो फिर दिक्कत आएगी calculations में और paper जवाब का time पर नहीं खतम होगा ठीक है चलिए next question पर चलते है 7th question है देखो which of the following points holds कौन कौन सी statement कहता true है यह false है जो भी है ठीक है if two lines intersect then vertically opposite angles are equal यह तो right है यह तो property है sum of all the angles around a point एक point के around angles का जो sum होता है वो 180 degree होता है जो की wrong है 360 degree होता है तो एक statement तो true है second statement false है तो इसको option के answer आगया हमारा option B अब चलते हैं हमें 8th question के देखो 8th question में in the given figure S O T P O Q दोनों की दोनों क्या है straight lines है P O Q S O T यह दोनों straight lines है तो angle मतलब हमें vertically opposite वाली property यहाँ पर use करनी है उससे पहले देखो उसने का बोला find the values of A and B B और A की value find करनी है अगर मैं यहाँ से देखो S O T P O Q यह वाला angle 61 और B किसके equal है A के ओपर A के equal है ठीक मैं यहाँ बेले के देता हूँ 61 degree plus B is equal to angle A अब मुझे B की value चाहिए या फिर A की value चाहिए दोनों values को find करने के लिए देखो यहाँ से अब P O Q क्या है एक straight line straight line के ओपर कौन सा angle बनता है 180 degree का तो 45 B 61 degree किसके equal है 180 के तो यहाँ पे लिखते हैं हम 45 61 plus B किसके equal है 180 degree के तो angle B किसके equal आ जाएगा 180 minus 106 तो यह आ जाएगा 74 degree अब 74 degree हमारा angle B आया है तो इससे A भी आ जाएगा तो A निकल के आएगा हमारा 5 13 135 degree तो option जूनते हैं हम एक आया हमारा 74 degree बी की value उसने बाद में लिखी तो बी की 74 यहाँ पे है और दूसरा है 135 तो इसका right option क्या हो गया हमारा option B तेखेंगे चलिए next question पे चलते हैं हम option number 9 in the given figure PQ is parallel to ST जो PQ है वो parallel है इसके ST line के ठीक है और यह इनकी क्या होगी फिर एक transversal होगी दोनों की ठीक है ओके next AB is a straight line AB एक straight line है find the angle BST B, S and T तो यह वाला angle हमें find करना है इधर वाला ठीक है उसको find करने के लिए देखो यह क्या बन रहा है यहां पे यह Z नहीं बन रहा हमारा ठीक है तो अगर यह Z बन रहा है तो that means 98 degree और यह पूरा angle ठीक है याद रखना पूरा angle में 28 degree भी आ रहा है और हमें क्या मिल जाए अंगल AST ठीक है 28 plus angle AST किसके equal है 90 degree के यहां पे लिखते है 28 degree plus angle AST is equal to 98 degree यहां पे alternate interior angles तो angle जो AST है वो किसके equal आ जाएगा 70 degree है फाइन में क्या करना था BST देखो यह एक straight line है इसके उपर यह दोनों angle सी कठे आ रहे हैं तो यह क्या है दोनों सम क्या आएगा 180 degree दोनों का सम 180 है एक हमें given है 70 180 में से 70 minus करेंगे तो 110 degree नहीं आएगा तो angle जो BST हो कितना आ गया हमारा 110 degree राइट option है हमारा option A ठीक है next question पर चलते हैं तो हमारा 10th question देखो अब in the given figure A B is parallel to C D parallel to E F ठीक है A B E F के parallel है और C D के parallel है E F C D और A B सब के parallel है आपस में सब एक दूसरी के parallel है which of the following statement is true कहता कौन सी statement इन में से true है हम पहले खुद find कर लेते हैं A और B और C और D का relation है ठीक है देखो यह line इस line के parallel है तो यह B F क्या है इसका transversal that means angle A और angle B क्या हो जाएंगे co interior co interior का sum क्या होता है 180 degree तो यहां पे देखो A plus B is equal to 180 degree दिया हुआ है तो यह true है लेकिन हमें बाकी options भी चेक करनें B plus C is equal to 180 degree तो क्या B और C 180 हो सकते हैं यह दोनों नहीं हो सकते तो यह तो गलत है अभी तक A right है C plus D 180 यह और यह देखो E F CD के पहले रहे यह इसकी transversal है तो यह Z नहीं बन रहा और C और D angle equal होने चाहिए ना की दोनों का sum vanity होना चाहिए तो यह भी गलत है उसके बाद A B और C तीनों का relation तो हम वैसे नहीं ढूंड पाएंगे कहीं पे और वैसे भी 360 degree कैसे हो सकते हैं एक point के equal थोड़ी है एक point के पर थोड़ी बने हुए है दोनों A यहाँ पे है B और C यहाँ पे है A इधर होता तब यह true हो सकता तो इसलिए हमारा option A क्या है right है अब हम तो यह हमारा 11th question 11th question बाकी question से different है क्यों है different क्यूंकि हमें इसमें lines parallel proof करनी है ना कि हमें given है तो उनको proof करने के लिए क्या तरीका है उ कोई भी जो हम parallel lines के बाद property यूज करते थे ना वो वली property equal करवा दो किसी तरह से एक भी property equal हो गई तो आपकी lines क्या हो जाएंगी parallel हो जाएंगी तो चलिए पहले PQ और RS को करते हैं then हम UV और WX को proof करें तो देखो यह PQ है और यह RS है हमारी line अब देखो हम हमारे पास देखो PQ और RS के लिए 2 transversals हैं हम एक transversal लेंगे इदर वले इदर वली क्यों ले रहे हैं यहाँ पर देखो सिरफ इस transversal के ऊपर एक ही angle given है यहाँ पर 2 angles given है तो यह transversal लेने का फायदा होगा अब देखो जो angle T, Z और Y है और angle X, Z और S है angle T, Z, Y is equal to angle S, X, Z, S क्यों equal है vertically opposite angles के कारण ठीक है इस property के कारण क्योंकि vertically opposite तो हों गई ना उसमें हमें पहले की जूर नहीं पड़ती सिर्फ दो lines जहीं है तो यह दो lines है अब हमारे पास यह वाला angle भी आ गया अब हम क्या करेंगे O, T, Z angle O, T, Z प्लस कर देंगे T, Z, Y उसमें तो 120 प्लस 60 किसके equal आ गया 180 डिगरी के है अब देखो यह line और यह line पहले थी यह इनकी transversal थी यहां से इदर को के यह वला angle आया इदर को आये इदर को आये तो यह वला angle आये यह क्या बन रहा है यू नहीं बन रहा है और यू की property क्या होती है co interior angle और co interior दो angles का sum क्या होता है 180 तो यहां पे 180 आ रहा है therefore जो p q है वो parallel है r x के देखो हमें u v और w x को parallel proof करवाना है उसके लिए हम transversal rs लेंगे क्योंकि इसके उपर angles 3 given है okay तो इसको देखो यह वाली हम फिर सो इसको भी u वाली property से ही प्रूव करने के उप्षिश करते है देखो यह एक straight line है यह एक line उसको काट के जा रही है तो यह वाला angle कितना होगा यह वाला angle जो है वो o y z है o y z किसके equal आएगा 180 minus 70 degree तो equal आजाएगा 110 degree है अब देखो यह 110 degree है और यह कितना है 60 degree है 110 degree plus 60 degree कितना होता है 170 degree तो क्या यह equal है 180 के नहीं equal है अगर नहीं equal है तो properties के उपर नहीं लग रही that means u v और w x जो है u v and w x are not parallel अगर यह नहीं parallel है तो यह हमारा question का answer है ठीक है देखो first हमारा parallel आया second नहीं आया both first and second are true both first and second are false first is true but second is false तो हमारा option c is right answer चलिए अब next question पे जलते हैं हमारा 13th question है in the given figure find the value of x इसमें x की value निकालनी है x की value अगर आप ध्यान से देखो पहले तो हमें x की value निकालनी है तो x का angle find करो क्या है देखो x यहाँ पे तो है लेकिन नीचे एक देखो line जा रही है न उसके साथ ही तो पूरा का पूरा angle है c o b यह angle है हमारा x ठीक है अब जो c o b है वो किन दोनों को plus करके आ रहा है c o f and f o b ठीक है तो यह मैंने यहाँ पे लिख लिए है जो c o b है वो x के equal है और जो c o b है वो दो angle से मिलके बनाया है c o f और f o b that means हमें यह दो angles find करने हैं यह दो angles find होगे तो हमारी x की value आ जाएगी तो चलिए अब इन दोनों angles को ढूंडते हैं कैसे ढूंड सकते हैं देखो angle जो c o f है वो किसके equal होगा e o d के कैसे एक यह line है और एक यह line है तो यह दोनों क्या हो जाएंगे vertically opposite angle तो हमें पता है जो c o f है हमें find करने के लिए हमें angle चाहिए angle e o d अगर हमने e o d find कर लिया तो हमारा c o f आ गया अब e o d कैसे find करना है यह देखो यह a o b क्या है एक straight line है इसके उपर यह 40 degree है यह 31 degree है और यह वाला angle हमें e o d चाहिए तो 40 degree plus 31 degree plus this angle angle e o d किसके equal आ जाएंगे 180 degree के straight angle बन रहे है तो angle जो हमारा e o d है वो किसके equal आ जाएगा 180 minus 71 जो कि है 109 degree तो e o d हमारा आ गया 109 degree ठीक है एक angle हमने find कर लिया अब आ रही आती है f o b की तो f o b भी ढूंटते हैं ठीक है f o b अब इसमें देखो एक f वाली आ रही है line और एक o b आ रही है तो यह हो जाएगा हमारा e b line और दूसरी हो जाएगी e f line अब e f और a b में 40 degree आ रहा है 40 degree किसके equal आ रहा है f o b के क्यों क्यों क्योंकि vertically opposite angles हैं अब इन दोनों को add कर दो तो आपका कौन सा angle आ जाएगा angle x तो angle x हमारा equal to आ जाएगा 149 degree और 149 degree हमारा option b है ठीक है easy questions है बस आपको angles ध्यान से डूणने है आप देखो यहां पे किसी parallel की बात नहीं हो रही थी न तो अगर parallel की बात नहीं हो रही तो यहां तो आपका complete angle लगेगा यहां straight angle लगेगा यहां vertically opposite angle से लगेगे बाकी किसी property के बारे में सोचने हैं की जूरत ही नहीं है आपको जब तक आपको lines parallel नहीं given होती न तब तक आपने किसी भी चीज़ के बारे में नहीं सोच रहा है ठीक है चलिए अब 14th question पर जलते हैं हमारा 14th question देखो अब in the given figure pqrs ut are parallel lines ठीक है यह यह एन यह तीनों के तिनों parallel हैं आपस में if c is 75 degree तो यहां पे हम c को लिख लेते हैं c की ज ठीक है and a is equal to 2 by 5 c अब a की value भी दी है हमें a is equal to 2 by 5 c दिया है c है हमारा 75 तो a कितना आ जाएगा 50 degree 30 अब देखो हमें find क्या करना है then find b plus d by 2 तो पहले तो हमें d find करना पड़ेगा साथ में उसके b find करने पड़ेगा हम b find कर लें अगर b find कर लेते तो d तो अपने आप ही आ जाएगा तो कि b plus d क्या होंगे 180 degree co interior angle से लेकि उसके लिए हमें b find करना पड़ेगा अगर हम ध्यान से देखें ये वली जो line है ये वली line है ये वली line इदर से इदर आई and then इदर को चलेगे ये इसकी transversal होगी ये दो parallel lines है तो क्या बन जाएगा यहाँ पे angle कौन सा बन रहा है देखो q p t q p t में कौन कौन से angles आ रहे हैं q b भी आ रहा है और a भी आ रहा है तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूं a plus b is equal to c क्योंकि दोनो alternate interior angles है ठीक है alternate interior angles अब a कितना है है हमारा a तो हमने find कर लिया है 30 है plus b c हमें पहले से given था 75 तो b किसके equal आ जाएगा 45 degree के अब हमारे पास b की value भी आ दिये अब बचा क्या है d तो d देखो हमें यहाँ पे मैंने figure बनाई है तो मैं क्यों कर रहा हूं यह सब अब देखो यह d और b प्लस करके कितने हो जाएंगे वो हो जाएंगे हमारा 180 degree तो d यहाँ से फिर हमारा कितना आ जाएगा 180 minus 45 is 135 degree ठीक है अब हमें जो find करना है न उसको करते हैं वो है b plus d by 2 तो b plus d by 2 तो b कितना था हमारा 45 d का half कर दो सीधे यहाँ से 6 6 7 5 67.5 तो यह कितना आ जाएगा हमारा 0.5 12 11 112.5 जो है वो हमारा आंसर आ जाएगा 112.5 हमारा option c है तो option c is right ठीक है चलिए अब next question पर जलते हैं यह भी अगर मैं ना भी करवाँ तो चलेगा क्यों देखो in the given figure find the value of x अब देखो इन में से कोई straight line दी है आपको नहीं दी linear पर तो लगने वाला नहीं यहाँ पर हमें चाहिए x की value सब सारे के सारे angle दी है तो हम सबके साब angle लेके 360 के equal लेके यहां से निकाल देते हैं सीधा तो 2x यह देखो यहां से 2x plus x 3x 3 plus 3 6x 6x plus 90 degree किसके equal आ जाएगा 360 degree के 90 minus 360 कितना होता है 270 degree x आ जाएगा 270 over 6 तो यह आ जाएगा 4 then 3 6 5s are 30 तो x की value आ जाएगी हमारी 45 degree और 45 degree हमारा option a right है अब देखो 17th question in the given figure d a e c b h a c g are straight line कहता है d a e parallel है c b h के और parallel है f g के तीनों की तीनों ये वाली ये वाली ये वाली line अपस में parallel है parallel दे दी है तो फटा फट से question हो जाएगा अब देखो f g क्या find करने को बोला पहले तो यह पढ़ लेते हैं x and y ठीक है पहले x पे जलते हैं देखो f g और d a e parallel है ये given है ठीक है तो ये ये और ये क्या बना रहा है u बना रहा है तो 70 और plus करके x क्या बन जाएंगे दोनो 180 तो 180 में से अगर 70 minus करेंगे तो x की value के आ जाएगी x की value हो आजाएगी हमारी 110 degree अब हमें पता चल गया यहां तो हमारा option c right है यहां b right है अब आगे जलते हैं देखो c b h parallel है a d a e के देखो यहां पर भी same ये इसकी transversal होगी ये ये और ये क्या बन गया u बन गया तो y plus 35 किसकी equal आ गया 180 के 180 में से 35 minus करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 140 degree किसकी value y की value तो x की value भी आगी y की value भी आगी option भी answer आ गया हमारा सही जो की है option b ठीक है next question पे चलते हैं तो हमारा next question है 18th question ठीक है इसमें देखो rs से वो pq के parallel है rs और pq parallel है ठीक है उसके बाद दिया है rt और uq parallel है ये वाली line और ये वाली line parallel है then find the value of 8x minus 2y तो 8x minus 2y के हमने value find करनी है ओके अब देखो यहाँ पर rt and u q जो था वो parallel थी ठीक है यहाँ से देखो इधर से शुरू हुए इधर को गए और इधर को आगे तो क्या बन गया ये हमारा z तो z के अंदर कौन कौन से angle आए एक तो ये 90 degree का angle आ रहा है दिया हुए है ठीक है 90 degree का angle बना हुए यहाँ और दूसरा आ रहा है y तो 90 और y equal होगे तो y की value तो हमारे पास आगी is equal to 90 degree अब हमें find करनी है x की value उसके लिए हमें ये वाला angle find करना पड़ेगा क्यों देखो r s and p q parallel है न तो मैं r s इदर को आया and then p q की तरफ चला गया तो x plus 90 किसके equal आ रहे है y plus ये जो छोटा से angle बीच में बन रहा है न p q and u q के बीच में वो वाला angle हमें find करना पड़ेगा तो अब वो वाला angle कैसे आएगा देखो पहले हम किसकी तरफ गये थे इसकी तरफ गये थे राइट अब देखो y तो हमने find कर लिया अब हमें चाहिए x की value लेकिन x की value डारेक्टर नहीं आएगी क्यों देखो यहाँ पे यह इदर को गए इदर से इदर को आगए क्योंकि pq और rs पैलर है तो x प्लस 90 किसके equal आएगा y और यह जो चोटा सा angle बीच में बन रहा है न जो हमें given नहीं है उसके साथ ठीक है equal होंगे तो यह वाला पहले angle fine करूँगा तभी तो मेरी x की value आएगी तो अब यह वाला angle fine करने के लिए देखो यह u क्यों किया है एक straight line है straight line के ओपर एक 150 का angle बन रहा है और उसके बाद एक छोटा सा angle और बन रहा है तो 150 और that छोटा angle प्लस करके किसके equal आएगे 180 के तो 180 में से 150 माइनस करेंगे तो यह वाल angle किसके equal आजाएगा इसको हम माल लेते हैं z ठीक है तो हमारा z angle किसके equal आजाएगा 30 degree के 180 माइनस 150 यह होता है ठीक है तो अब हमारे पास यह भी angle आ गया y भी आ गया और x तो हमारे पास fine करना है अभी ठीक है तो this this and this तो x plus 90 is equal to y plus z हम यहाँ पे लिखेंगे x plus 90 is equal to y plus z तो x x plus 90 y और z को plus करना है तो 90 plus 30 होता है 120 120 में से 90 माइनस करेंगे अगर हम तो यह हमारा होगा 30 degree के equal तो x की value आई 30 y की value हमारे पास 90 है इधर put कर वाओ अपने आप आपासर आ जाएगा 8 into 30 होता है 240 और 2 into 90 होता है 180 तो किसके equal आ गया 60 degree के जो value उसने fine करने के बोली थी तो 60 degree option ढूंडो यह option है तो हमारा यह क्या हो गया correct आ ठीक है तो next question पे चलते है questions easy है अगर आपको properties use करनी आती है next question है 19th in the given figure ad is parallel to bc यह और यह parallel है और यह सारी की सारी सारी lines parallel दी हुई है फिर उसके बाद क्या बोला है उसने fine करने को find g h d minus h d c b c i h a b ठीक है अब इनके नामों को हम अपनी हिसाब से लिख लेंगे जैसे मैंने g h d को यहां पर देखो g h d को 1 माल लिया उस angle को angle h d c h d n c को मैंने 2 माल लिया b c i n h a b ठीक है तो b c i को मैंने 3 माल लिया और h a b को मैंने 4 माल लिया अब मैंने अपने हिसाब से मान लिए उसके बाद मैंने ये भी लिख लिया कि angle 1 और angle 2 minus करके हमारा answer आएगा उसके बाद जो second हमारा answer हमें चाहिए वो 3 और 4 को plus करके चाहिए ये सब मैंने लिख लिया यहां पर already अब उसके लिए मुझे angle 1, angle 2, angle 3 and angle 4 चाहिए तो चलिए फिर शुरू करते हैं उनको find करना देखो BC और ये AD जो थी parallel थी ये इसकी transversal है EF तो angle 66 किसके equal हो जाएगा angle 4 के corresponding angles के कारण तो ये तो हो गया corresponding angles के कारण ओके next देखो आप ये हो गया अब हमें चाहिए 1 find करना तो 1 find करने से पहले हम 3 find कर लेते हैं जिससे हमें easy रहेगा दोनों easy रहेंगे वैसे तो कोई भी आप find कर लो angle 4 से आप पहले 1 find कर लो वो भी आपका जल्दी आजाएगा यहां फिर 66 से 3 अब देखो ये वली लाइन और ये वली लाइन भी parallel दी उई थी अब देखो हमने angle 4 find कर लिया अब हम find करते हैं angle 3 angle 3 plus 66 किसके equal आएगा 180 degree के ये line parallel ये भी parallel है ये इनकी transversal है तो क्या property लग रही है co-interior angles तो angle 3 हमारा आजाएगा 180 minus 66 के तो ये निकल के आएगा 114 लिखे हैं अब देखो next next हम find करेंगे ये वाला angle क्योंकि इस angle के बिना हम 1 को नहीं find कर सकते अब देखो ये 4 और ये 5 क्या है एक line के ऊपर बन रहे है तो दोनों linear pair बन जाएंगे तो angle 4 हमारा कितना था 66 66 में से हमें क्या minus करना है 180 तो same ही आएगा angle 3 के that means angle 3 is equal to angle 5 अब ये वाली line parallel है ये भी line parallel है ये इनकी transversal है तो angle 5 और angle 1 भी equal हो जाएंगी तो यहाँ पर हम equal to angle 1 भी लिख लेते हैं किसके कारण corresponding angles के कारण तो हमारा angle 1 भी आगया angle 1 आगया 3 आगया 4 आगया अब वह बचा कौन सा है angle 2 angle 2 को fine करने के लिए देखो ये line parallel है ये line parallel है यहाँ से इदर को आए हम then इसकी transversal पर गे then इदर को चलेगे तो क्या बन रहा है यहाँ पे z बन रहा है और z में कौन-कौन से angles equal आएंगे co interior में alternate interior angles में 2 and 48 ये प्लस करके आएंगे पूरा का पूरा और angle 1 आएंगे तो angle 2 plus 48 angle 1 के equal तो angle 2 किसकी equal आजाएगा 114 degree minus 48 which is equal to 6 and 6 तो ये हमारा angle 2 आगया 66 degree angle 2 की value आगी angle 1 की value भी है angle 3 की भी है angle 4 की भी है सबकी फटा-फट से values put करवाए इन answer निकाल दो angle 1 है हमारा 114 degree और angle 2 था हमारा 66 minus करो यहाँ पे आजाएगा 8 last में और यहाँ पे 4 तो first आगया हमारा 48 degree angle 3 plus angle 4 angle 3 है 100 14 degree angle 4 हमारा था 66 तो ये तो 180 हो जाएगा ठीक है तो angle 3 plus 4 करके हमारा 180 degree आया है और angle 1 minus 2 करके हमारा 48 आया है तो इसको 48 आ रहा है इसका 180 आ रहा है तो कहां पे है ये D option right है यहाँ पे तो इस question का right answer है हमारा option D ठीक है तो easy question था ये भी जादा मुश्मिनी था अब next वाला question तो ऐसे ही है ठीक है if an angle is 60 degree more than 3 times its supplement ठीक है एक angle है 60 degree जादा है 3 times its supplement के then the smaller angle is of measure 60 degree तो 20th question last question है कह रहा है कि select the correct option first है vertically opposite angles are always complementary always complementary नहीं हो सकते वो depend करता है कि angles क्या है equal जुरूर हो सकते हैं हमेशा ही ठीक है B option पे चलते हैं first हो गलत हो गया if an angle is 60 degree more than अब इसमें equation मनाते है 60 degree जादा है किसके 3 times its supplementary तो supplementary angle हम माल लेते हैं x है ठीक है उसके बाद then the smaller angle is of measure 60 degree अब देखो हमें smaller angle दे दिया तो smaller angle हमारा क्या होगा x होगा तो x क्या है हमारा 60 degree supplementary angles का sum क्या होता है 180 3 into अगर मैं 60 करूं तो 180 तो यही बना देगा तो 180 अगर यही बना देगा तो 60 कहां जाएगा इसलिए यह भी गलत है next देखो sum of two adjacent angles is always greater than right angle adjacent angles में कभी ऐसी कोई बात हुई नहीं है angles की ठीक है उसमें सिरब यही है कि adjacent angle कैसे होते हैं तो उसमें ऐसी कोई बात होती नहीं है ठीक है last देखो the measure of complement of 41 is 49 तो 41 प्लस 49 किसके equal आजाएगा 90 दिगरी के तो यह right option है आपका answer क्या है last question का D option तो I hope यह chapter आपको समझ आ गया होगा अगर समझ आया है तो like करना इसको वीडियो को ठीक है तो चलिए फिर मिलेंगे हम next chapter में next chapter हमारा होगा 6 chapter fourth हम इसके बात करेंगे sixth करने के बात तो चलिए फिर मिलते हम अगली वीडियो में तब तक के लिए good bye